Now let us discuss the concept of power of combination of lenses. मतलब हमारे पास एक से ज़्यादा लेंसेज हैं और अब हम इसकी पावर निकालना चाहते हैं। तो इससे पहले हमें पता होना चाहिए कि पावर होती क्या है। Power is basically the reciprocal of the focal length. मतलब कोई भी लेंस है उसकी एक फोकल लेंथ होगी तो उसका जो रेसिप्रोकल है वो पावर होगी और फोकल लेंथ हमारी मीटर्स में होनी चाहिए। तो अगर मेरी फोकल लेंथ एफ है इज एक्स मीटर्स, तो जो पावर आएगी that is one by x of one by x और इसके यूनिट्स बन जाएंगे डायोप्टर्स। तो फोकल लेंथ मीटर्स में होगी तो उसका रेसिप्रोकल पावर बनेगी। तो अब हम बात करते हैं कि अगर हमारे पास एक से ज़्यादा लेंसेज हैं, मतलब पहले हमने बात की कि एक ही लेंस है तो हमने उसकी पावर बताई क्या होगी। अब सोचते हैं ये कि अगर हमारे पास एक से ज़्यादा लेंसेज हैं और एक से ज़्यादा thin lenses को हमने एक दूसरे के साथ जोड़ के रखा हुआ है तो अब पावर क्या होगी। तो अगर मेरे पास एन नंबर ऑफ लेंसेज हैं, एन नंबर ऑफ लेंसेज हैं और मुझे पावर निकालनी है, so P will be equal to P one plus P two plus P three plus P N. That means simple सब हर एक जितने लेंसेज हैं हर एक की फोकल लेंथ हमें पता होगी, हम उनकी पावर निकाल लेंगे, उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे और उन सारी पावर्स को हम सिंपली ऐड कर देंगे तो हमारे पास पावर आ जाएगी कॉम्बिनेशन की। तो इसका मतलब अगर मेरे पास दो लेंसेज हैं, एक की पावर सपोज टू है, दूसरे की पावर सपोज थ्री है और तीसरे की पावर सपोज वन है। अब मैं इन तीनों को जोड़ देती हूँ, कंबाइन एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट में रख देती हूँ, तो अब मेरी पावर कितनी हो जाएगी, क्योंकि पी वन मैंने बोला मेरा टू डायोप्टर्स है और जो पी टू है वो मेरा थ्री डायोप्टर्स है और सपोज पी वन पी थ्री जो है वो मेरा वन डायोप्टर है। मेरे पास तीन है lenses, P one, P two, P three, उनकी पावर्स हैं, एक की एक है टू डायोप्टर्स, एक है थ्री डायोप्टर्स और एक है वन डायोप्टर। तो ऐसी सिचुएशन में अब मैं जब पावर निकालूंगी कलेक्टिव तो वो क्या होती है, P one plus P two plus three P three, मतलब हमने तीनों पावर्स को जस्ट ऐड करना है। That means two plus three plus one, तो मेरे पास आ जाएगा six dioptre. So this is how we can find the power of the combination of lenses. तो अब ये यूज़ कहाँ होती है? जब भी कभी आप देखते हैं हम ऑप्टिशियन के पास जाते हैं, हमारी आईज़ में कोई डिफेक्ट है तो हम उसके लिए कोई स्पेक्टिकल्स बनवाना चाहते हैं, तो वो क्या करता है, वो डिफरेंट लेंसेज को कॉम्बिनेशन में रखता है और फिर वो देखता है कि हमारे लिए बेस्ट सूटेबल क्या होगा। और फिर जब उसको जैसे उसने दो तीन रखे रख के हमें जहाँ हम सेटिस्फाइड है हम कहते हैं हाँ हमें यहाँ से क्लियरली नज़र आ रहा है, तो उन सारे कॉम्बिनेशंस को पावर्स को वो ऐड कर देता है, ऐड करके वो पावर निकाल लेता है। तो अब अगर हमारे हमारे को कहीं भी एक से ज़्यादा लेंस मिलेगा और वो कॉम्बिनेशन में पड़ा है तो हम पावर इस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं। अब बात आती है कि अगर मेरे पास एक से ज़्यादा लेंसेज हैं, मैंने उनको एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में रखा, अब मुझे उनकी रिजल्टेंट फोकल लेंथ निकालनी है। तो और तो कोई वे नहीं है रिजल्टेंट फोकल लेंथ निकालने का। हम क्या करेंगे, हम डिफरेंट जितने भी लेंसेज हैं उन सबको एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में रखा है, सबकी पावर्स हमें क्योंकि फोकल लेंथ पता होगी तो हम इंडिविजुअल पावर निकाल लेंगे, उससे हम इक्विवेलेंट पावर निकाल लेंगे। इक्विवेलेंट पावर जो निकलेगी उसका reciprocal लेंगे तो that will be the equivalent focal length of all the lenses. Suppose मैं कहती हूँ कि मेरे पास दो लेंसेज हैं, एक की फोकल लेंथ एफ वन है और दूसरे की फोकल लेंथ एफ टू है, तो मैं पहले दोनों की पावर निकालती हूँ। पी वन आएगा one upon F one and P two मेरा क्या आएगा वन अपॉन एफ टू। तो जब मैं रिजल्टेंट पावर निकालूंगी पी किसके इक्वल आएगा, that means one upon F one plus one upon F two. अब मैं इनको सम करती हूँ तो ऐसे मैं एलसीएम लूंगी F one F one F two, तो मेरे और ऊपर आ जाएगा F two upon F one, क्योंकि जब भी मैं, अ, एलसीएम लूंगी तो मेरे पास आ जाएगा एफ वन एफ टू, तो एफ वन एफ टू जब मेरा एलसीएम होगा तो ऊपर की टर्म्स हमारे पास क्या आ जाएंगी एफ टू, और उसकी केस में क्या आ जाएगी एफ वन। तो पी आ जाएगा हमारा F two plus F one upon F one F two. तो this is the resultant power और we can say equivalent power. तो जब इक्विवेलेंट पावर आ गई तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ एफ निकालनी है, तो it is one upon equivalent power. One upon equivalent power means अब इसका reciprocal, that means F one F two upon F one plus F two. तो अगर मुझे फोकल लेंथ इक्विवेलेंट निकालनी है तो मैं इस फॉर्मूला को यूज़ कर सकती हूँ। अगर मेरे पास दो लेंसेज है, दोनों की फोकल लेंथ एफ वन और एफ टू है, तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ कैसे निकलेगी, ऊपर मेरे पास प्रोडक्ट है और upon the sum of the focal length. So this is how we can find the focal length of a combination of lenses. तो जब भी, अब हम कह सकते हैं कि जब भी कभी मेरे पास एक से ज़्यादा लेंसेज होंगे और मैं देखना चाहती हूँ कि मेरा डायग्राम, मेरी इमेज कहाँ फॉर्म होगी, तो मैं, मुझे उसके लिए फोकल लेंथ की ज़रूरत पड़ेगी, तभी मैं लेंस फॉर्मूला को लगा पाऊंगी। तो फोकल लेंथ की ज़रूरत पड़ेगी, इक्विवेलेंट फोकल लेंथ की ज़रूरत पड़ेगी। अब इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालने के लिए मैं क्या करूँगी, जितने मेरे पास लेंसेज हैं जिनका कॉम्बिनेशन मेरे लिए सही बैठ रहा है, मैं उन सब की, अ, पावर्स निकालूंगी, उन पावर्स को मैं प्लस कर दूंगी, प्लस करके उससे मेरी रिजल्टेंट पावर आ जाएगी, उसका मैं reciprocal लूँगी तो मेरी रिजल्टेंट फोकल लेंथ निकल के आएगी। So this is something about the concept of the, uh, power of the combination of lenses.